कि चलिए कि वेरी वेरी गुड इविनिंग आज में एक बहुत ही अच्छा कुशन करने वाले हैं और फिर देखते हैं आगे क्या रहते हैं अराम से करेंगे कोई जल्दी भागा दोड़ी नहीं है यह इंट्रिंसिक वेल्यू मैथड़ न है इंट्रेंसिक वेल्यू मैथड यह सीख लेते हैं ठीक है इसके बाद पिर हम एक जर्णल एंट्री शीखेंगे व्यार का और वह पूरा कोश्चन करने वाले आराम से टाइम लगेगा उसमें वट करेंगे पूरा पैन आफ कर दो चल सब चला के एक ठीक है बड़ी आए ओन करना हुआ नहीं अब तो ठीक करके गया होगा हुआ पानी जो कली दो गया हुआ क्यालिए सर्थ मेथड ना बड़े सारे आ जाते हैं और मैंने अब्जर्ब किया है कि ये ना कुश्चन जो है मेथड बोल बोल के ज़्यादा डराते हैं बच्चों को इंस्टेड ओफ मेरे इसाब से किताब वालों को सिखा देना चाहिए यह चीज इतनी होती है है बड़ी सीरी सी बात है उन्होंने मेथड निकाल दिया स्वैपिंग मेथड मतलब स्वैपिंग तरीके से किया जाएगा यह इंट्रिंसिक अलग अलग चीज़े आप देखिए इसके अंदर आप इंट्रिंसिक क्यों पर बिल्कुल फोकस ना करें इसका निकलता कैसे है परचेस कंसिडरेशन वह बस सिंपल सी बात देखने हैं यहां पर एक तरीका और होता है हम बोलते हैं कि भाई कहता है यहां पर परतीक्षा लि लिमिटेड इसका मतलब परतीक्षा लिमिटेड निदी लिमिटेड को खरीद रहे हैं तो यह सेलर कंपनी है अब इसके अंदर देखा जाए इसके अंदर देखा जाए तो भाईया बायर कंपनी इसको कुछ पेमिंट करेगा बायर कंपनी उन्हें बोला भाई तेरे को जितने तेरी कंपनी में शियर है न उतने मैं तुझे शियर पेमिंट कर दूँगा बात खतम लेकिन मैं अपनी कंपनी के तुझे शियर दे दूँगा कहता है मैं तुझे अपनी कंपनी के क्या करूँगा शियर दे दूँगा बह दोनों कंपनी का हमें का वेल्यू निकाल लेना चाहिए पर निकालेंगे दोनों कंपनी का देखिए एक कंपनी दूसरी कंपनी का एक ही बार पर निसलें एक पहली कंपनी कौन सी है कि बायर कंपनी का नाम पी लिमिटेड और यह एंड लिमिटेड परचेस कंसिडरेशन यहां पर एसेट्स लिख देते हैं वही सारे एसेट्स के मार्किट वेल्यू और उसमें से लेस कर देंगे लाइबलिटी कहीना कहीन नेट एसेट्स के जैसा ही बनेगा यह तो सर सारे एसेट्स अगर लिख दे हम एसेट्स में क्या है फिक्स एसेट्स नीचे कुछ वेल्यूएशन दिया नहीं है कहता है बुक वेल्यू के बेसिस पे निकाल लो ते फे फेक्स एसेट्स साधे तीन लाक और नीचे का डेड़ लाक तो इसका साधे तीन लाक और दूसरे का डेड़ लाक इसके बाद इन्वेस्मेंट इन्वेस्मेंट में दो लाक पचास अजार और है ही नहीं तो छोड़ दो इसके बाद करेंट एसेट्स करेंट एसेट्स देखा जाए तो तीन लाग और इसमें देखा जाए तो एक लाग लो जी यह टोटल एसेट्स आ गया है लाइवलिटी में कहानी वही है यह जो दे रखा है इसको नहीं लेना इसको नहीं लेना इसको नहीं लेना बागी इन दोनों को ले लेंगे यहां पर इसको नहीं लेना इसको नहीं लेना और यह दुनों ले लेंगे हैं तो पहले डिवेंचर ले लेते हैं अब बात कर लेते हैं क्रेडिटर क्रेडिटर की बात करते हैं तो इस कंपनी में क्रेडिटर है कितने पचास अजार यहां करेंट लाइबिलिटी दे रखा है करेंट लाइबिलिटी एक लाख पच्चिस अजार प्रेडिटर थोड़ा उपर जाएगा यह वाला तो हो गया डिबेंचर और यह इसमें आते हैं बिल्स पेवल थोड़ा उपर नीचे कर दिया कोई बात ने 20 अजार और कुछ तो है नहीं अब आप इसका ना वैल्यू निखाल लिए कैसे वैल्यू निकालेंगे साधि तीन लाक और हाइănा चार दो छे और तीन And और यह आ जाएगा अब मुद्दे की बात है कि हमें निकालना होगा इस company का value of share value of shares कैसे निकलेगा उस company की total value क्या है इस value को पता है हम क्या बोलते हैं इस company का net worth के नाम से भी जाना जाता है इस company का actual valuation भी जाना जाता है PC में यही तो था कि PC का मतलब क्या था कि सामने आली company को कितना पैसा देना या उसकी value क्या है यही रहता था अब हमें आप में एक share की value निकालना है तो बहुत सींपल सी बात है जो हमें देख है हम इसको Dived कर देंगे इसके से तो इसके नंबर ऊफिशेört से देखो 2400 और इसको divide कर देंगे इसके number of shares से तो इसके number of shares देखो तो 9000 है तो अगर हम per share value निकाले तो ये कितने आगे 30 और यानि कहने का मतलब है sir जो company खरीद रहा है उसके shares की value कितनी है जो buyer company उसके shares की value कितनी है 30 और seller company की कितनी है value उसने बहला बड़ी सिंपल सी बात है तुम्हारे तुम्हें मैं क्या कर रहा हूं अपनी company के shares देदे तो भाई कितने shares मिलेंगे वो तो decide करना पड़ेगा कितने value का shares मिलेगा तो वो decide करना पड़ेगा तो very simple यहां देखा जाए तो buyer company का share का price per share का price है 30 रुपे और seller company का 20 रुपे नंबर की बात करें तो यहां पे इनका number था 20,000 और 9,000 आपको याद होगा जब ऐसा question करा था last class में के तेरी company का एक share का value पान सो चालिस और चार सो चालिस तो मैंने कहा था भाई तेरी company का shares का price ले ले लेते हैं आपको याद दिलाते हैं तो फिर जादा better रहेगा शायद कहा करा था इससे पहले करा था मैं को सारे question कहा गए यह कर रहे थे हैं इसमें क्या कर रहे थे हम जैसे कि 100-200 बहुत सारे example लिए तो भाई यह और यानि तुम्हारी company का share divided by मेरी company का shares का price into a number of shares तो हम क्या करेंगे यहां पर मैं वही करूँगा जो पहले सिखाया था तो PC कितना आएगा purchase consideration मैं बोलूँगा तुम्हारी company का shares का value 20 रुपे और मेरी company का यह तो हो गया shares की बराबरी और तुम्हें कितने share दूँगा मैं 90 कर दूँगा कर दिया मैंने कलती से 9000 तुम्हें कितने दूँगा मैं अब निकाल लीजिए कई बार point में आ जाएगा तो point को ignore कर देंगे कितने आ जाएंगे तो भाई साब यह 6000 क्या आए 6000 पांच हजार 999 मतलब 6000 यानि भाई साब हम तुम्हें 6000 देंगे तुम्हारे 9000 थे लेकिन तुम्हारे 9000 शेयर के value पता है कितनी बन रही है 6000 नंबर तो मैं तुम्हें शेयर इशू करूँगा और किस company का शेयर इशू करूँगा इशू और पी लिमिटेड के यानि 6000 शेयर और 30 वाले आपको 180 मिल गया यानि purchase consideration तो सहाब यही रहेगा इसका लेकिन इसमें निकालना क्या होता है कि इसको number of shares कितने देने यह पता करना में बात है ताकि हम नई balance sheet बनाएं तो उसमें काम कर पाएं तो यहाँ पर क्या हुआ भईया उसको 180,000 तो मिले गा लेकिन 6000 शेयर मिलेंगे 30 रुपए के हिसाब से आप इस सवाल के लिए अगर formula अगर बनाना चाहते हैं एक थोड़ा सा याद रखने के लिए रिमेंबर रखने के लिए तो कर सकते हैं इस सेलर कंपनी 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 पर शेयर डिवाइड़ बायर कंपनी पर शेयर और इंटू में क्या कर दें नंबर ओफ शेयर्स किसका ओफ ठीक है यह लगाईए formula और आजाएगा यह formula लगाईए और आजाएगा जितने बच्चे नई जोइन हुए यह चप्टर थोड़ा सा उनको समझ में आए ना आए यह नहीं कह सकता लेकिन अहां देखिएगा तो definitely समझ में आएगा तो थोड़ा blur हो रहा है तो blur का reason यह है मेरे पास clear बिल्कुल दिख रहा है आप एक बार setting में जाके quality enhance कर सकते हैं बच्चे कह रहे हैं sir internal reconstruction amalgamation करना जरूरी है कि बहुत जरूरी है यह unity अलग है पेपर का बात तो हम बाद में करेंगे पहले आप सीख लेजिए जरूरी है exam में आएगा ही आएगा आपका दोनों ही questions आएगा option नहीं रहेगा मैं option कुछ बच्चों का थोड़ा सा ना जो देखो question number 4 आया a part reconstruction b part amalgamation और में आएगा a part amalgamation b part reconstruction तो किस बात का और हुआ यानि अगर आप एक चप्टर छोड़ते हो तो आपके 10 नंबर गए पहले examiner करता था कि पंदरा नंबर और पंदरा नंबर में चोईज दे था तो बच्चे क्या करते थे amalgamation छोड़ जाते थे अब एक्जामने ने का भीया चॉइस में देंगे आपको चॉइस से मतलब है इसका मतलब थोड़ी है तुम चोड़ दो तो वह पार्ट में क्योंकि आपके पेपर छोटे छोटे नंबर में डिवाइड हों इसको समझना पड़ेगा चोटे नंबर डिवाइड होने पे नंबर आफ कोश्चन से बढ़ गया लेकिन टाइम नहीं बढ़ाया गया अट्यस्मेंट वही रखा गया जैसे अभी पीछे एक क्वेश्चन था यह निकालना था दस नंबर का एक सवाल दे दिया और एक रिकंस्रक्शन का छोटा सा डान दी है इस तरीके से कर ले ठीक है